तो कैसे हैं आप लोग तो है आप यहाँ पर हमारे पास आज द्रेगन बॉल स्पॉपर से रिलेटेड कुछ नए स्पॉइलर्स और यह स्पॉइलर्स याल लास्ट के दो एपिसोजunta यानि एपिसोर नंबर 130 और 131 से रिलेदेडर और इसके पहले भी हमारे पास इन दो एपिसोड के स्पोईलर्स आ चुके थे और अभी तेक आप लोग ने वो वीडियो नहीं देखा तो जाके वो पहले जरूर देख लेना जो आज का वीडियो होने वाले उसमें कुछ जाधा एकदम ही बड़े स्पोईलर्स नहीं काफी सारा इंफोर्मेशन हमें पहले सी पता था लेकिन कुछ ऐसा इंफोर्मेशन मिला जो हम लोगो पहले कभी नहीं मिला था इसके लिए मैंने सोचा कि इसके पर एक वीडियो जो हमें दिये है हमस 98 में ट्विटर पर और अभी तक आप लोग ने कर चैनल को सब्सक्रेब ही किते जल्दी से जल्दी उस रेड़ वाले बटन को दबा दीजे चैनल को सब्सक्रेब और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दीजे ताकि आप लोग को नमर 131 में उसका रिटर्न होने वाले लेकिन यह लोग बाज ने हैंगे याभी भी हम लोग को यही बता रहे कि टूर्णमेंट आफ पावर में सिफ गोकु और जीरेन ही बागी है अब गोकु जो है वो कम्प्लीटली पूरी तरीके से सिल्वर शाइन कर रहा है क्योंकि उस 100% डालाई नहीं हुए तो एर कितने एपिसोड से मैं बता रहे कि जीरेन अभी अपना 100% डालने वाला है जीरेन अभी अपना 100% डालने वाला है लेकिन अभी तो हैर एपिसोड नमबर 130 भी आ जुका लेकिन अभी तक जीरेन ने अपना फूल पावर नहीं निकाला हुए त और कुछ नया पावर हासिल करने वाला मुझे लग रहा है कि यार यह स्पोईलर्स में थोड़ा मिस्ट्रांसलेशन होगा या फिर उन लोगने प्रेंटिंग करते हैं थोड़ा गलत कर देगा मेरा ऐसा परस्टनल ओपीनियन है एक होई मैं ऐसा आपसे नहीं बातार हो लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि जिरेंग जो अपनी लिमिट्स ब्रेक करने वाला और वो नया पावर हासिल करने वाले जिससे वो अल्टर इंस्टिंट को थोड़ी बहुत तकर दे सकते तो यह थे हैं ड्रेगन बॉल सुपर के एपिसोड नंबर 130 के स्पोईलर्स सब बढ़ते ह यहां पर एक नया इंफोर्मेशन यह निकल गया है कि बाई टाइम अभी आ चुक है जब फाइनली जो है वो टॉर्नमेंट ऑफ पावर सेटल होने वाले और अभी जो सिफ 30 सेकंड्स वाकिये पूरे टॉर्नमेंट ऑफ पावर में तो यहां पर और आगे लिखा हुए कि क् मिराकल कर सकते था कि वो लोग यह टॉर्नमेंट ऑफ पावर जीत सके या फिर यूनिवर्स 11 का जिरेनी जीतने वाले तो यहार इन स्पोईलर्स में कही भी नहीं बताया कि बाई गोकू एलिमनेट होने वाले तो अभी आप लोग सोच रहोंगे कि मुझे कैसे पता कि बाई प्रौकु एलिमनेट नहीं पडें उन में साफसाफ लिखा और गोकू हुअज वह यहीं पावर में से लेकिन अगर इन स्पोईलर्स को पड़े तो यहां पे कहींबी मेंकिया गया कि गोकू गिरने वाले तो यहां पर फिर से एक डाउट आरे कि कि यह जो पिछले स्पोईलर्स हमें मिले थे वो लोग ने रूस पे जान बूच के मिश्टे किया ताकि हम लोग मिसली रोजा और हम लोग को लगने लगे पर गोकु एलिमनेट हो गया तो इसके पॉसिबिलिटी तो काफी जादा कम दिखाई देरी इतना बड़ा वो लोग हम लोग को नहीं करेंगे इसके पॉसिबिलिटी बहुत ही जादा कम है लेकिन फिर चांस तो है क्योंकि यह पहली बार ने काफी इसके पहले भी काफी बार हम लोग को यह उल्लू बना चुके स्पोईलर्स तो इस वक्तों कुछ भी कहना का पॉसिबल नहीं कि बाई जो पिछले स्पो हो जाएंगी और यहां पर और आगे लिखा हुआ है कि जो टूर्नमेंट ऑफ पावर जीतने वाला है वो यह सूपर ड्रेगन बॉल से क्या विश्ट मांगने वाला है तो अगर इस लाइन को थोड़ा अलग से पढ़े तो ऐसा पढ़के लग रहा है एक दमें फैट के साथ नहीं बता रहो ऐसा लग रहा है कि जो टूर्नमेंट ऑफ पावर या फिर ड्रेगन बॉल सूपर हो है और कोई क्लिफ हैंगर पर खतम नहीं होने वाला है तो जो भी टूर्नमेंट ऑफ पावर जीतने वाला है उसकी विश्ट क्या होने वाली है शायद हमें इस लास्ट को चाहिए शेर कीजे और चैनल को सब्सक्राइब कीजे तो मिलते हैं अगले ड्रेगन बॉल वीडियो में